यूपी के मोहनलालगंज से बीजेपी सांसद Kaushal Kishore के बेटे आयुष पर गोलीबारी से शुरू हुआ मामला नित नए मोड़ ले रहा है। अब खबर आई है कि Kaushal Kishore की बहू यानी आयुष की पत्नी अंकिता ने बीजेपी सांसद के दुबग्गा स्थित घर के बाहर हाथ की नस काटकर आत्महत्या करने की कोशिश की है। फौरन उनको अस्पताल पहुंचाया गया जहां इलाज चल रहा है। इससे पहले अंकिता का एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें अंकिता सुसाइड की बात कह रही हैं। इस वीडियो में अंकिता ने आयुष पर भी गंभीर आरोप लगाए हैं। जानते हैं क्या है इस viral video में। रविवार चौदह मार्च को आयुष की पत्नी अंकिता ने रोते हुए एक वीडियो जारी किया था। इसमें उसने अपने पति आयुष पर गंभीर आरोप लगाए थे और सुसाइड की बात कही थी। बता दें कि कुछ दिन पहले ही आयुष ने एक वीडियो जारी करके अपनी पत्नी अंकिता पर उसे honeytrap करने के आरोप लगाए थे। अंकिता ने वीडियो में कहा है, मेरी कोई गलती नहीं थी, तब भी आपने मुझे छोड़ दिया। मेरे ऊपर आपने और सबने झूठे झूठे आरोप लगाए। मैं तुम्हारे साथ रही और शादी की, ये गलती मैंने की। मैं पहले खुश थी पर तुमने मेरे साथ गलत किया। मैं कितना लड़ूं सबसे, मैं किसी से नहीं लड़ सकती क्योंकि तुम्हारे पापा सांसद और माँ विधायक हैं। मेरी कोई नहीं सुनेगा। मैं आज तक किसी को तुम्हें हाथ नहीं लगाने दिया, तो मैं तुम्हें कैसे मार सकती हूँ। तुम कितना झूठ बोल रहे हो। तुमने और तुम्हारे घर वालों ने मुझे जीने लायक नहीं छोड़ा। मैंने तुम्हारे पापा को भी फोन किया था पर वो मेरा फोन काट रहे हैं। मैं जो मर रही हूँ उसके पीछे तुम्हारा परिवार और तुम हो। तुम लोगों ने मेरी जिंदगी खराब की। तुमसे प्यार करने की मुझे ऐसी सजा मिली। मैं इस दुनिया से जा रही हूँ, तुम्हारी जिंदगी में कभी नहीं आऊंगी। तुम खुश रहना। तुम ही कहते थे कि तुम्हारे घर वाले तुमको प्यार नहीं करते हैं और आज तुम मुझे छोड़कर उनके पास चले गए हो। मेरे मरने की वजह तुम और तुम्हारे घर वाले हैं। मैं जा रही हूँ। पूरा मामला भी जानते हैं। मामला बहुत पेचीदा है। कहानी दो मार्च दो हज़ार इक्कीस को शुरू होती है। दो मार्च दो हज़ार इक्कीस की रात लखनऊ पुलिस को जानकारी मिली थी कि आयुष देर रात गाड़ी से निकला था। लखनऊ में छठे मील पर गाड़ी रोकी। उसी दौरान किसी ने उसे दूर से गोली मार दी। शुरुआती जांच से पुलिस को पता चला कि जो गोली आयुष को लगी है वह उसी की लाइसेंसी पिस्टल से चली है। इस तथ्य के बाद पुलिस की जांच का रुख बदल गया। पुलिस ने आयुष के साले आदर्श को हिरासत में ले लिया। आदर्श ने पूछताछ में गोली मारने की बात कबूल कर ली। पुलिस के मुताबिक आदर्श ने दावा किया कि जीजा आयुष ने खुद ही अपने ऊपर गोली चलवाई थी। चंदन गुप्ता, मनीष जायसवाल और प्रदीप कुमार सिंह से आयुष की दुश्मनी थी। इन लोगों को फंसाने के लिए ऐसी साजिश रची गई। साजिश के तहत हमला करवाकर इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराए जाने का प्लान था। पुलिस का आरोप है कि यह पूरी साजिश सांसद के बेटे आयुष और साले आदर्श ने मिलकर रची थी। इसके बाद पुलिस ने आयुष के खिलाफ भी मामला दर्ज कर लिया, लेकिन जिस अस्पताल में आयुष का इलाज चल रहा था वहां से वो फरार हो गया।
इस घटना के बाद छह मार्च को आयुष की पत्नी अंकिता ने अपने ससुर सांसद Kaushal Kishore पर गंभीर आरोप लगाए। अंकिता ने दावा किया कि सांसद ने ही आयुष को फरार करवाया है। आयुष दिल्ली में सांसद आवास में छिपा है। पत्नी ने यह भी आरोप लगाया कि आयुष ने उसके सामने ही सांसद पिता को बताया था कि वो अपने ऊपर गोली चलवाएगा, इसके बाद चंदन गुप्ता समेत दूसरे लोगों को फंसा देगा। हालांकि सांसद Kaushal Kishore ने इन आरोपों को निराधार बताया। इन आरोपों के दो दिन बाद मोहनलालगंज से सांसद Kaushal Kishore के बेटे आयुष ने एक वीडियो जारी किया। इसमें उन्होंने अपनी पत्नी अंकिता पर ही गंभीर आरोप मढ़ दिए। उसने अंकिता पर उसके साथ मारपीट करने और धमकाने के आरोप लगाए। आयुष की मां जयदेवी मलिहाबाद से विधायक हैं। जयदेवी ने भी आठ मार्च को अंकिता पर गंभीर आरोप लगाए थे। उन्होंने दावा किया कि आयुष को फंसाया गया है। आयुष उन्नीस साल का है और वह लगभग पच्चीस साल की है, बहुत तेज तर्रार है। जयदेवी ने आरोप लगाया कि उसने देखा कि आयुष के पिता सांसद और मां विधायक हैं, इसलिए उसने इतनी बड़ी साजिश रची, उसी ने सबको फंसाया है। बता दें, वायरल वीडियो से पहले रविवार को ही ayush Kishore खुद लखनऊ के मड़ियागांव थाने पहुंचे थे। इस दौरान आयुष ने पुलिस के सामने बयान दर्ज कराए। आयुष ने अपने बयान में कहा कि उसे असलहा उसके दोस्त चंदन गुप्ता ने दिया था। आयुष ने खुद को बेकसूर बताते हुए अपने साले आदर्श व उसकी बहन यानी अपनी पत्नी पर साजिश रचने का आरोप भी लगाया। फिलहाल अंकिता का इलाज अस्पताल में चल रहा है। उम्मीद है कि अब कहानी में और मोड़ नहीं आएंगे और जल्द ही लखनऊ पुलिस मामले की सभी कड़ियां जोड़कर सच सबके सामने लाएगी। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी अमित ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।